नमस्कार, मैं अप्लव सक्सेना आज फिर आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारे आज के विशेष कार्यक्रम जो कि है आपके और मेरे बारे में। आप सोच रहे होंगे ये आपके और मेरे बारे में कैसे है और क्या है। आज हम बात करेंगे उपभोक्ता के बारे में और आज जो हमारा विषय है वो है जागो उपभोक्ता जागो। उपभोक्ता आप और हम। आज तीन सौ पैंसठ दिन की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं हर समय हम किसी न किसी सम, किसी न किसी रूप में उपभोक्ता ज़रूर होते हैं। तो हमारे लिए जानना हमारा दायित्व भी है और हमारे लिए जानना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। तो आज इस विषय को आगे बढ़ाने के लिए मैं आमंत्रित करता हूँ, हमारे बीच में अतुल जी आए हुए हैं। आप अतुल कुमार चटर्जी, आप वरिष्ठ न्यायिक सदस्य हैं राजस्थान राज्य उपभोक्ता आयोग। आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के हमारे कार्यक्रम में। और साथ ही साथ में हमारे साथ में हैं श्री कालूराम जी, आप निदेशक हैं उपभोक्ता मामलात विभाग। आपका भी बहुत बहुत स्वागत है हमारे आज के कार्यक्रम में। अतुल जी, मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहता हूँ, जागो उपभोक्ता जागो आज का हमारा विषय है। उपभोक्ता को जगाने के लिए कानून भी बहुत तरीके से आगे आता है और सरकार भी अपनी तरीके से काम करती है, लेकिन उपभोक्ता ये किस श्रेणी में आते हैं और ये क्या है, इससे अगर हम शुरुआत करें तो।
उपभोक्ता जो कोई भी व्यक्ति कोई वस्तु या कोई सेवा मूल्य देकर क्रय करता है वो उपभोक्ता होता है।
जी।
और जैसा अभी आपने बताया कि पूरे वर्ष पर्यंत मतलब तीन सौ पैंसठ दिन हम किसी न किसी रूप में सुबह से लेकर शाम तक उपभोक्ता के रूप में कार्य करते हैं, मतलब अब हम, हम व्यवहार करते हैं।
जी।
और आजकल तो इसका बहुत व्यापक रूप हो गया है क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू भी जो है हम ऑनलाइन फूड ऑर्डर करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट हमारे अपैरल्स और कई आइटम्स, फर्नीचर्स वगैरह, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स वगैरह करते हैं। तो डेफिनेटली अब उसका रूप और बढ़ चुका है। तो अब समय ये आ गया है कि उपभोक्ता को अपने अधिकारों की रक्षा के लिए और उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो कि उनके अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए अब भारत सरकार द्वारा संशोधन के माध्यम से 2019 में नया अधिनियम भी ला दिया गया है और उनके अधिकारों को बहुत व्यापक तौर पर उनको संरक्षित कर दिया गया है।
जी।
उसका लाभ उठाए, अधिक से अधिक उसका लाभ उठाएँ। और जैसा कि हमारे निदेशक महोदय बैठे हैं कि राज्य सरकार भी समय-समय पर इसके प्रचार प्रसार के लिए विभिन्न जैसे सोशल मीडिया और कार्यक्रम आयोजित करती है, उसका लाभ उठाना चाहिए और हर अधिकार के लिए उपभोक्ता को अपने जागरूक रहना चाहिए।
हर अधिकार के लिए उपभोक्ता को जागरूक रहना चाहिए। जागरूक रहना हमारा हक भी है और हमें पता होना चाहिए कि जागरूक हम रहें कैसे। कालूराम जी, आप निदेशक हैं और साथ ही साथ में एक उपभोक्ता भी हैं। तो मैं ये जानना चाहता हूँ, क्योंकि हम कुछ दिवस बनाते हैं, चाहे वो 15 मार्च की मैं बात करूँ जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है, या 24 दिसंबर की बात करूँ जो कि हमारे राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है, लेकिन हमारा, क्योंकि जब ये अभी हमारी बात हुई तीन सौ पैंसठ दिन उपभोक्ताओं के लिए मनाना चाहिए, तो उसको लेकर के सरकार किस तरह से आगे बढ़ रही है और किस तरह से आम आदमी तक उसके राइट्स को लेकर के वो पहुंच रही है?
बिल्कुल आपने सही फरमाया कि दिवस तो एक या दो दिवस आते हैं, लेकिन उपभोक्ता प्रतिदिन होता है।
जी।
प्रतिक्षण जब भी वो किसी भी वस्तु की प्रतिबल देकर वस्तु की खरीद करता है या कोई सेवा लेता है और उसका प्रतिबल देता है तो वो उपभोक्ता हो जाता है।
जी।
और उस उपभोक्ता के अधिकार अधिनियम में दिए हुए हैं, उसको सुरक्षा का अधिकार है, उसको जानने का अधिकार है, उसको चुनने का अधिकार है, और सब जब उसके साथ फ्रॉड हो जाए तो उसको उसका निवारण करने का अधिकार है। और उसके साथ में जो एक और अधिकार जो उपभोक्ता को दिया है वो है उसको जागरूकता का। यानी हम कल्याणकारी राज्य में रहते हैं, भारत एक कल्याणकारी राज्य है और इस कल्याणकारी राज्य में सरकार की ये भी प्राथमिकता है कि उपभोक्ताओं को जागरूक करते रहे, और उसी की कड़ी में सरकार द्वारा सोशल मीडिया के माध्यम से, अखबारों के विज्ञापनों के माध्यम से समय समय पर या आज दूरदर्शन के दूरदर्शन के माध्यम से उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए हम कार्यक्रम चलाते रहते हैं।
जी। जी।
राज्य सरकार द्वारा जो हमारा विभाग है उपभोक्ता मामला विभाग, उसमें सोशल मीडिया के माध्यम से प्रतिदिन उपभोक्ताओं को जागरूक करने के लिए एक पेज चलाया जाता है। उस पेज पर उपभोक्ताओं को किन किन बातों की सावधानी रखनी चाहिए, क्या क्या उनकी जानकारी रखनी चाहिए, और जानकारी रखने के पश्चात यदि उनके साथ में फ्रॉड हो जाता है तो उनको कहाँ जाना चाहिए, कहाँ शिकायत करनी चाहिए, इसके लिए जागरूक किया जाता है।
तो फ्रॉड से बचना हमें आना भी चाहिए और हमें पता होना चाहिए कि फ्रॉड किस तरह का होता है। उसको अवेयर करने के लिए, आप तक बात पहुंचाने के लिए सरकार उसको सोशल मीडिया के माध्यम से भी आगे अवेयर करती है और दूरदर्शन तो हमेशा से आपको पता ही है कि अग्रणी रहा है आप तक सूचना पहुंचाने के लिए। तो अतुल सर, ये एक सवाल जहन में आता है, जब हम उपभोक्ता की बात करते हैं, फ्रॉड की भी बात हुई, तो एक फ्रॉड होता है अगर मान लीजिए किसी के साथ में, तो न्यायिक प्रणाली किस तरह से उसको सपोर्ट करती है, किस तरह से एक आम आदमी आप तक पहुंचे या न्याय के लिए पहुंचे और किस तरह से उसको न्याय मिले?
देखिए, जब भी किसी उपभोक्ता के साथ, जैसा आप बता रहे हो कि कोई फ्रॉड होता है या कोई वो ठगा जाता है या कोई उसकी सेवा में कमी कारित की जाती है या कोई अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस की जाती है, अनुचित व्यापार व्यवहार किया जाता है, तो सबसे पहले उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के तहत जो ग्रीवेंस रिड्रेसल का मैकेनिज्म दिया हुआ है, उसमें अगर आपका मामला पचास लाख तक की वैल्यूएशन का है, का मूल्यांकन है उसका, आपने अगर कोई सेवा ली है या कोई वस्तु खरीदी है तो आपको उसका परिवाद संबंधित जिला उपभोक्ता आयोग के समक्ष पेश करना पड़ेगा।
जी। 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 जी।
और पचास लाख से लेकर दो करोड़ तक का होगा तो वो राज्य आयोग में आएगा। और दो करोड़ से ऊपर वाले जो सारे मसले हैं वो राष्ट्रीय उपभोक्ता आयोग में। तो ये हमारे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत त्रिस्तरीय व्यवस्था की हुई है, राष्ट्रीय स्तर पर, राज्य स्तर पर और जिला स्तर पर।
जी।
अब परिवाद के लिए है कि बहुत ही ये अधिनियम बड़ा कंज्यूमर फ्रेंडली है, मतलब कोई इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि इसमें कोई कानूनी पेचीदगियाँ भी बहुत ज़्यादा नहीं है। इस अधिनियम में इसका जो प्रोसीजर दिया हुआ है, जो प्रक्रिया दी हुई है, इसमें दीवानी प्रक्रिया संहिता पूरी तरीके से लागू नहीं होती। कुछ सीमित मामलों में, जैसे कि आपको समन जारी करने के मामले में या कोई कमीशन जारी करने के मामले में संबंधित प्रावधान दिया हुआ है, उसमें सारे दिए हुए हैं, उन्हीं तक सीपीसी के प्रावधान लागू होते हैं।
जी।
बाकी में जो सीपीसी की जटिलताएं हैं, सीपीसी में बहुत लंबा प्रोसीजर कोड है, उसमें सेक्शंस भी हैं, ऑर्डर्स भी हैं, वो सारे इसमें लागू नहीं होते। तो इसका मतलब ये है कि सरल प्रक्रिया है, कंज्यूमर फ्रेंडली है। इसी प्रकार साक्ष्य अधिनियम के भी सारे प्रावधान लागू नहीं होते। जैसे मैं आपको उदाहरण देना चाहूँगा कि आ, हर मामले में ये ज़रूरी नहीं है कि आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पेश करना पड़े।
अच्छा। अच्छा।
अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट उसकी कॉपी भी है तो आप उसके आधार पर परिवाद पेश कर सकते हैं। वो उसके बाद उसको गहना सुनवाई की जाकर अगर आपका मामला सुनवाई के लिए उचित पाया जाएगा तो संबंधित आयोग, चाहे वो जिला आयोग हो, राज्य आयोग हो या राष्ट्रीय आयोग हो, वो उसको सुनवाई के लिए स्वीकार करेगा और नोटिस जारी करेगा।
जी।
उसके बाद जब विपक्षी आएगा उसको वो सारी को नकल दी जाएगी परिवाद की और दस्तावेजात की, और उसका पक्ष सुना जाएगा कि आप क्या कहना चाहते हो। तो कहने का मतलब है कि और अब तो ये ई दाखिला भी शुरू हो गया है। अब इतना ज़्यादा कन्वीनियंट हो गया है कि आप घर बैठे इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के ज़रिए ई दाखिला का ऐप बना हुआ है, वेबसाइट पे उसका वो दिया हुआ है, उस पर आप जाके अपना केस पेश कर सकते हैं आप। इसमें कोई वो वो भी नहीं है कि इसमें एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में आपको आ, मतलब जैसे कोई दावे का एक फॉर्मेट होता है, ऐसा कुछ नहीं। आप अपनी बात बता दें, साहब मैंने इस तारीख को ये चीज़ खरीदी और इतने से दिन में इसमें ये डिफेक्ट हो गया और ये मैंने इनसे संपर्क किया तो इन्होंने मेरे ये इसका निवारण नहीं किया, तो इस, इस तरीके से इन्होंने सेवा में कमी कारित की।
जी।
तो ये अपने आप में कंज्यूमर फ्रेंडली है और वकील की भी इसमें हर मामले में आवश्यकता नहीं है।
नहीं है।
करते हैं लोग जागरूक, वो अपने अधिकारों के संरक्षण के लिए उनके पास समय नहीं है तो अपने विधिक प्रतिनिधि के माध्यम से, जो कि वकील होता है, उसके माध्यम से आयोग के समक्ष आते हैं, करते हैं, हमारे सामने वकील आते हैं, लेकिन आवश्यक नहीं है, आवश्यक नहीं है।
हम्म। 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 आवश्यक नहीं है। तो इसके बारे में थोड़ा सा और जानकारी अगर आप दे पाएँ, जैसे आपने अभी ई दाखिला बताया, तो ई दाखिला की कोई वेबसाइट है या कोई हेल्पलाइन नंबर है?
वेबसाइट हमारा जो जो कमी संबंधित डिस्ट्रिक्ट कमीशन, स्टेट कमीशन या नेशनल कमीशन की जो वेबसाइट है, उसमें उसका वो दिया हुआ है, उसका ऐप है, ऐप कह लो या उसमें उसका वो लिंक है, उस लिंक को ओपन करो तो एक एक चीज़ आप लिखते जाओ, उसमें हम लोग बताते जाओ, अपने डिटेल लिख दो, then you submit it, तो उसके बाद आ जाएगा फिर वो।
जी। जी। लिंक।
लेकिन उसमें फिर क्या है, उसके बाद आपको जरिए बुलाया जाएगा एक बार अपने केस को बताने के लिए,
तो वो जो बुलाने का जो नोटिस है या जो सूचना है वो आपको फ़ोन पे दी जाती है या ईमेल किया जाता है?
वो हम देंगे उनको। वो तो पे वो वैसे तो हमारा कॉज लिस्ट बनती है, उस कॉज लिस्ट के माध्यम से हो जाता है, और अगर फिर भी नहीं आते तो हम उसको एक व्यक्तिगत नोटिस भी भेजते हैं।
अच्छा। जी। अच्छा। तो ये जानना आपके लिए कितना अच्छा है और कितना ज़रूरी है कि जब आप कानूनी प्रक्रिया की तरफ जाते हैं तो वकील करना ज़रूरी नहीं है। दूसरी बात जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात अभी हमारे सामने आई कि जिला स्तर, राज्य स्तर और राष्ट्रीय स्तर 50 लाख तक के मामले आप जिला स्तर पे जाकर के उसको कंप्लेन कर सकते हैं। अगर ढाई दो करोड़ तक के मामले हैं तो ये जाएंगे आपके राज्य स्तर पे और दो करोड़ से ऊपर के हैं वो जाएंगे आपके राष्ट्रीय स्तर पे। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है। कालूराम सर, आपसे एक सवाल आ, मेरा था कि कानूनी प्रक्रिया तो हम थोड़ा सा इसको और भी अभी जानेंगे, लेकिन कानूनी प्रक्रिया में एक आम आदमी हिचकता है जाने से। तो अगर मैं बात करूं कि बिना कानूनी प्रक्रिया के होते हुए आपके विभाग में कोई आता है एक आम आदमी और उसके साथ में किसी भी तरह की कोई, जैसे अभी बताया अनफेयर प्रैक्टिस हुई, कोई फ्रॉड हुआ, तो किस तरह से बिना कानूनी प्रक्रिया उसको एक आम आदमी को आपका विभाग उसको मदद करता है?
देखिए, सबसे पहले तो ये है कि हम ये प्रयास करते हैं हमारा विभाग कि उसको जागरूक कर लिया जाए, और जागरूक होने के बावजूद उसके साथ कोई अनफेयर प्रैक्टिस होती है, गलत होता है, तो फिर हमारी एक हेल्पलाइन है, उस हेल्पलाइन पर वो अपनी फ़ोन से ही शिकायत दर्ज करा सकता है।
जी। जी।
उसको सिंपल सूचना मांगेगी कहाँ से ख़रीदा, कित, बिल कितनी तारीख का है, बिल की कॉपी मांग सकते हैं कि ईमेल एड्रेस भेज देंगे या और किसी भी माध्यम से उससे बिल की कॉपी मांग लेंगे, किस किस से ख़रीदा है उसका एड्रेस मांग लेंगे।
जी।
फिर उपभोक्ता हेल्पलाइन के माध्यम से जिस विक्रेता ने उसको बेचा है उसको एक नोटिस जाता है और नोटिस दे के उसको बताया जाता है कि ये आपने इस उपभोक्ता के साथ में ये गलत किया है या ये शिकायत है, इस शिकायत के संबंध में या तो इसका निवारण करें या अपना पक्ष पेश करें।
जी।
यदि अमूमन ये होता है कि यदि उसकी वास्तव में जिनाइन शिकायत है, कोई डिफेक्ट हो गया, उसमें गारंटी पीरियड था और उपकरण पहले ख़राब हो गया, या उसने एमआरपी से ज़्यादा वसूल लिया है, या उसकी गुणवत्ता सही नहीं है, तो विक्रेता उसको स्वीकार कर लेता है, स्वीकार करके वो उसका रिड्रेसल कर देता है और वो प्रकरण बंद हो जाता है। यदि एक बार में नहीं होता तो दूसरा नोटिस दिया जाता है और फिर भी नहीं होता है तो फिर हम उपभोक्ता को ये सलाह देते हैं कि आप कोर्ट में अपना दावा पेश करें। लेकिन मैं इससे पहले भी ये कहूँगा कि ये ये आवा ही नहीं, ऐसी बात हो ही नहीं, उससे पहले उपभोक्ता को जागरूक रहना चाहिए। और जाग, हम अधिकारों की बात तो करते रहे हैं, लेकिन उससे ज़्यादा महत्वपूर्ण है जागरूक रखना।
बिल्कुल।
और जागरूक रहने का मेरा मकसद ये है कि जब भी हम खरीदें तब ये देख लें कि वस्तु की कीमत वास्तव में जिनाइन तो है कि नहीं। कई बार ये होता है कि आपको डिस्काउंट के नाम पर कह देते हैं कि आपको 50 परसेंट डिस्काउंट दिया जाएगा, लेकिन उसकी जो दरें हैं एमआरपी बहुत ज़्यादा बढ़ा दी जाती है और जब आप घर आते हो तो पता चलता है ये ये तो वास्तव में बहुत कम रेट में उपलब्ध है।
हाँ।
या उसमें कोई हम खाद्य वस्तुएँ खरीदते हैं तो उत्पादन की तारीख यानी मैन्युफैक्चरिंग डेट और एक्सपायरी डेट लिखना ज़रूरी होता है और वो प्रकरण जो वस्तु है हमें एक्सपायरी डेट की मिल जाती है और हम सोचते हैं ये सस्ती है। तो ये उस समय ही हमें ध्यान रखना चाहिए कि एक्सपायरी डेट की वस्तु नहीं खरीदें। कोई मैन्युफैक्चरिंग डेट से लेकर कई बार क्या करते हैं मैन्युफैक्चरिंग डेट से तीन माह तक, तो उससे हम गणना कर सकते हैं कि तीन माह कब पूरे हो रहे हैं, वो तो वो खरीदे ही नहीं, या एमआरपी से ज़्यादा नहीं खरीदें, गुणवत्ता उसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स हैं वो हम देख लें।
हम्म। हम्म।
और दूसरा है कि चुनने का अधिकार हमें दिया हुआ है कानून के द्वारा कि हम दो या तीन जगह से, चाहे ऑनलाइन खरीदें चाहे ऑफलाइन ही खरीदें, दो तीन जगह से दरों का हम पहले अच्छी तरह से जा, जानकारी कर लें पूरी जागरूकता के बाद में।
हम्म। देख करके उसको। हाँ।
और उसी का एक और उदाहरण देते हैं कि हम अमूमन आजकल सबके पास में चाहे दोपहिया वाहन है चाहे चा, चार पहिया वाहन हम यूज़ करते हैं और हम पेट्रोल डीजल लेने जाते हैं और पेट्रोल डीजल लेने पर हम जाके और ले लेते हैं, हम ये नहीं देखते हैं कम मात्रा दी नहीं दी है।
हम्म।
तो यदि जागरूक उपभोक्ता होगा और यदि उसको शक होता है कि मुझे कम पेट्रोल डीजल दिया जा रहा है तो वहाँ पर वो पेट्रोल पंप के जो भी मैनेजर है वहाँ जाके कह सकता है कि मुझे इसका सत्यापन किया हुआ है वो बताइए, आप पाँच लीटर की माप मुझे बताइए, पाँच लीटर की माप से वो वहाँ से जो भी सत्यापित माप होनी चाहिए, ऐसी नहीं कि पाँच लीटर का कोई भी उपकरण बता दे, सत्यापित माप जो हमारा जो निरीक्षक है वो सत्यापित करे, वो माप लेके और पाँच लीटर उसमें डलवा के फिर देखें कि यदि वो वास्तव में सही मात्रा दे नहीं दे रहा है या नहीं दे रहा है।
हम्म। कहीं से भी जी। हम्म। हम्म।
तो ये मैंने एक उदाहरण बताया कि इन ये ऐसे बिंदु हैं जिनमें उपभोक्ता को जागरूक होना जरूरी है और इतना जागरूक होने के बाद भी यदि उसके साथ में छल हो जाता है या ठगा जाता है तो फिर हमारी हेल्पलाइन का उपयोग कर सकता है और हेल्पलाइन का उपयोग करने के बाद भी इसकी समस्या का निवारण नहीं होता है तो फिर वो उपभोक्ता आयोग में अपना प्रकरण दर्ज करा सकता है।
हम्म। हम्म। जी। आ, हमारे आ, जो व्यूअर्स हैं वो ज़रूर जानना चाहेंगे हेल्पलाइन कैसा है, क्या ये कोई टोल फ्री नंबर है या व्हाट्सएप है या आपने कोई ईमेल प्रक्रिया बना रखी है या फिर वेबसाइट पे जाकर के वो रजिस्टर करेगा, किस तरह से वो आप तक पहुंचेगा?
हाँ जी बिल्कुल, हम मैं हमारी हेल्पलाइन का नंबर बता देता हूँ, अठारह सौ एक सौ अस्सी साठ तीस, ये हेल्पलाइन है जिसके
जी। जी। अठारह सौ एक सौ अस्सी साठ तीस।
हाँ, और ये तो हेल्पलाइन है, इस पर कॉल करते ही अपने आप वो हम प्रतिदिन जो भी वो कार्यालय समय है इसमें ये छुट्टी के अलावा ये संचालित होती है, यहाँ पर अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं।
जी।
इसके अलावा व्हाट्सअप नंबर भी है, उस व्हाट्सअप नंबर पर क्योंकि हेल्पलाइन पर कई बार हम पूरी बात नहीं बता पाते हैं तो उस व्हाट्सअप नंबर पर हमारा बिल या जो हमारी शिकायत है वो पूरी लिख के भेज सकते हैं। वो है बहत्तर तीन सौ छियासी जीरो तीस।
बहत्तर तीन सौ छियासी ज़ीरो तीस, ये व्हाट्सएप नंबर है।
ये याद रख, ये व्हाट्सअप नंबर है।
अच्छा, और इस पर कॉल भी कर सकते हैं वो या सिर्फ व्हाट्सएप के माध्यम से ही आप तक बात पहुंचा सकते हैं?
व्हाट्सअप के इसमें इसमें डॉक्यूमेंट जब मांग आप कॉल करेंगे तो कॉल करने के लिए फिर वो कहेंगे कि आप, क्योंकि आजकल बहुत कॉमन हो गया व्हाट्सअप नंबर, तो तुरंत वो डॉक्यूमेंट को तुरंत ईमेल पे भेजने के बजाय वो व्हाट्सअप पर भेज देगा, तो भी हम हमारी जो टीम है वो उस पर कार्रवाई शुरू कर देती है।
जी जी। तो इसमें कोई आपकी तरफ से निर्धारित सीमा है कि इतने दिनों तक ये शिकायत मिलनी चाहिए, या फिर ऐसा है कि इसके बाद में उनको सिर्फ कोर्ट ही जाना पड़ेगा? कई बार ऐसा होता है कि ये मामला तीन महीने पुराना था, छः महीने पुराना था। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे दे रहा हूँ, कोई ऐसे
नहीं, हमारे हमारे स्तर पर ऐसी कोई सीमा, समय सीमा निर्धारित नहीं है।
जी।
कभी जब भी उपभोक्ता चाहे तभी वो अपनी शिकायत दर्ज करा सकता है और हम शिकायत दर्ज होते ही विक्रेता को एक नोटिस जारी करते हैं, जिससे कि आपस में यदि दोनों सहमत हो जाते हैं और समाधान कर लेते हैं तो सबसे बढ़िया है। आजकल मतलब कोर्ट की प्रक्रिया से बचने का है कि आपस में सुलह, ये इसको कह सकते हैं सुलह, यानी कोर्ट में जाने से पहले ही सुलह हो जाती है और वो एक्सेप्ट कर लेता है और उधर उपभोक्ता की शिकायत मान लेता है कि हाँ मेरी शिकायत का निवारण हो गया है, तो उसमें वो सहमति की बात है।
मामला वहीं ख़त्म हो जाता है। हाँ। हाँ। हम्म।
जब समय सीमा आती है तब आती है कोर्ट में, जब आयोग में जब जाएंगे तब समय सीमा देखी जाती है, तब फिर हमारे जो भी सदस्य बता रहे हैं वो समय सीमा वहाँ लागू होती है।
हम्म। हम्म। तो अतुल सर, सवाल आप पे ये आ ही जाता है, समय सीमा की अगर हम बात करें, आ, हम दोनों चीज़ें जानना चाहते हैं। अगर वो अभी तक नहीं गया है और सीधे अगर कोर्ट आता है तो समय सीमा क्या है, या कोर्ट उसको कंसिडर करता है कि वो पूरा प्रोसेस यहाँ से करते आ रहे हैं, दो बार नोटिस जा चुका है, दो बार नोटिस जाने की एक प्रक्रिया में टाइम भी लगा होगा, तो कोर्ट क्या उसको भी कंसिडर करता है?
तो वैसे तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत वाद कारण जो कॉज ऑफ एक्शन होता है वो उत्पन्न होने से दो वर्ष की अवधि में परिवाद पेश कर सकते हैं।
जी। दो वर्ष में। जी।
और फिर भी अगर किसी कारण से दो वर्ष से अधिक का समय व्यतीत हो गया है तो कारण बताएंगे तो वो डिले कंडोन हो सकती है,
अच्छा।
नंबर वन। और ये कोई इसका आ, कोई मतलब ये कोई ज़रूरी तो है नहीं, ये तो एक उसकी स्वैच्छिक प्रक्रिया है।
जी।
वो चाहे तो पहले परिवाद प्रस्तुत करने से पहले अगर निवारण चाहता है इनकी मदद लेके, और उसमें मोस्टली हो जाता है क्योंकि इनका आ, सेट प्रक्रिया है, निर्धारित प्रक्रिया है कि ये जब भी इनके पास कोई शिकायत आती है तो उस कंसर्न उसको नोटिस देते हैं कि भाई ये आपके खिलाफ ये एलिगेशन आया है, ये आक्षेप आया है, तो आप बताओ, अपना पक्ष बताओ, हमें हमें बताओ और यथासंभव इसको इसका निवारण करो।
हम्म। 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 नोटिस जाते हैं। हम्म। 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 हम्म।
तो बहुत सारे केसों में ऐसा होता है कि वो देखते हैं कि हाँ भाई हमसे लिया था और अगर वारंटी में है तो किसी भी जो सेवा प्रदाता है, विक्रेता है, उसको कोई दिक्कत भी नहीं होती।
हम्म।
वो देख लेता है ठीक है भाई आप हमारे पास ले आओ, वारंटी में कवर हो रहा है तो हम आपको रिप्लेस कर देंगे।
हम्म। हम्म।
उसमें थोड़ा समय लग सकता है, वो कि साहब हम कंपनी से संपर्क करके आपका इसका रिप्लेस करवा देंगे।
हम्म।
तो बहुत से केसों में तो हो जाता है, लेकिन कभी किसी कारण से बहुत सारे एक्स्ट्रा कारण भी होते हैं कि कोई व्यावसायिक जैसे कहते हैं ना अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस, उसी उसी में आता है वो कि वो वारंटी को फुलफिल नहीं करना चाहता, या वो कई बार उनका एजेंसी हट जाती है, वो उसका वो रहता नहीं है, किसी जो भी ब्रांड है कोई भी है तो उसका वो हट जाता है, तो फिर वो होता नहीं भाई आप तो वहाँ जाओ वहाँ जाओ, परेशान करते हैं कि उसकी सर्विस जो सेंटर होता है वहाँ भेजते हैं, वो वो लोग परेशान करते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ, वो डिस्ट्रीब्यूटर डीलर। जी। जी। हम्म।
तो फिर वो ये है कि भाई ठीक है हमारे पास आओ, हम बुला के पूछ लेंगे और उसका निवारण कर देंगे।
हम्म। हम्म।
ये है।
मेरा सवाल आप दोनों से ही ये था, अ, क्योंकि अभी आपने भी जैसे बात करी और आपने भी कही अ, कि कुछ प्रूफ देने होते हैं। जब आप उपभोक्ता बनते हैं तो आपको प्रूफ भी करना होता है कि आप उपभोक्ता थे। बहुत बार ऐसा देखा गया है हमारे देश में कि बहुत सारी चीज़ें हम लोग जब क्रय विक्रय करते हैं तो बहुत सारी चीज़ों पे बिल नहीं लिया जाता है, लेकिन क्योंकि आजकल डिजिटल पेमेंट है तो वो भी एक तरह से प्रूफ हम मान सकते हैं। तो क्या वो एडविजिबल होते हैं डिपार्टमेंट वाइज या कोर्ट वाइज कि हाँ ये क्रय विक्रय हुआ, ये उपभोक्ता के बीच में डील हुई, या उसको नहीं माना जाता और बिल उसको प्रस्तुत करना आवश्यक ही है या उसको देना ही पड़ेगा, ये एक तरह से कंडीशन ही है?
नहीं, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन में इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजैक्शन का प्रूफ जो आपके पास आपके मोबाइल पे या आपके लैपटॉप पे अवेलेबल है, उसका print out associated with your affidavit.
जी। मोबाइल पे होगा। जी। जी। hmm. अच्छा, एफिडेविट बनेगा।
मतलब आप अपना ओरल एविडेंस दोगे कि साहब ये मैंने इस माध्यम से ये इतना पेमेंट किया था और ये चीज़ ली थी और बिल मैंने लिया था, लेकिन वो बिल मेरे पास अभी है नहीं।
जी। हम्म।
वैसे तो आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से लेते हैं तो इनवॉइस भी आ जाती है आपके पास, इनवॉइस भी आप डाउनलोड कर सकते हो।
आ, हर किसी की नहीं आती, अगर मैं खाद्य पदार्थ की बात करूं।
यस यस हाँ, हर हर एक उसकी नहीं आती, लेकिन मोस्टली आ जाती है।
हाँ। हाँ।
जैसे अगर आपने कोई रिचार्ज किया है तो किसी भी सर्विस प्रोवाइडर का आपने जो है उसको रिचार्ज किया तो उसका इनवॉइस आ जाता है, ठीक है ना।
हाँ। हाँ, आ जाएगी। हम्म। हम्म।
और अगर नहीं है तो भी अगर आपका ये प्रूफ है कि I have paid this amount through this electronic media Medium, और फिर आपका एफिडेविट है कि मैंने ये चीज़ खरीदी थी, then we will ask the other party कि भाई ये कह के आ रहा है कि इसने खरीदा था और ऐसे पेमेंट किया था, अब आप बताओ।
ji. hmm. हम्म। हम्म।
तो how you can deny, how the opposite party can deny, वो डिनाई करने की स्थिति में शायद नहीं रहेगी कि हाँ ये तो लिया तो था मैंने, ये पैसा प्राप्त किया है, तो वो काम चल, मतलब उसका विधिक आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है।
अच्छा, तो ये एक बहुत अच्छी बात कि आपने अगर डिजिटल पेमेंट किया हुआ है वो भी एक प्रूफ आप उसको अपने एफिडेविट के साथ में संलग्न कर सकते हैं। लेकिन हमारे जो दोनों एक्सपर्ट्स हैं आज ये आपसे बोलना बार बार चाह रहे हैं और दूरदर्शन के माध्यम से मैं भी आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि बिल प्राप्त करना हमारा अधिकार है। तो कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा कि आप जो भी ट्रांजेक्शन करें उसके बिल ज़रूर प्राप्त करें। और बिल अगर किसी कारणवश आप नहीं ले पाते हैं तो ऐसी चीज़ों पे आप डिजिटल पेमेंट कर सकते हैं जहां पर आपको इनवॉइस या ट्रांजेक्शन की समरी मिल जाए, वो आपके लिए मददगार होगी। कल को अगर आपको किसी भी तरह से अगर मदद चाहिए होगी कोर्ट से या फिर डिपार्टमेंट से, तो वो आपके लिए मददगार होगा। राज, हाँ जी, हाँ।
इसमें मैं एक एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि जब हम डिजिटल पेमेंट करते हैं तो आजकल हम जब भी जाते हैं तो फ़ोन से भुगतान हो जाता है।
हाँ। हाँ।
तो भुगतान करते समय जब भी हम स्कैन करते हैं तो कभी भी उसका पर्सनल नंबर पर उसका भुगतान नहीं करें। कई बार हो जाता है आप इस नंबर पर मेरे को भुगतान कर दीजिए, उसकी बजाय उसका जो विक्रेता का जो स्टोर है उसका उसका नाम आना चाहिए, तो जिससे कि जब न्यायालय में जाए तो ये इस्टेब्लिश हो जाए कि आपने उससे खरीदा है सामान।
हाँ। जी। जी, उसका जो एंटरप्राइज का जो नाम है।
तो ये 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 ध्यान ध्यान रखना चाहिए कि व्यक्ति वो कह देता है कई बार मुझे इस नंबर पर आप तो पैसा ट्रांसफ़र कर दो, मैं ये तो नहीं भी आपका जो दुकान का जो कोड है उस पर करवा लीजिए।
बहुत अच्छी बात कर दीजिए, हाँ। जी, बहुत ही अच्छी बात ये हमारे सामने आई, तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखेंगे हम कि जब भी हम कोई डिजिटल पेमेंट करेंगे तो ये ध्यान रखना है कि उसके एंटरप्राइज या उस शॉप का नाम या उस वेंचर का नाम, उस बिजनेस के नाम पे हम करें, किसी पर्सनल पे ना करें। अतुल सर, कालूराम सर, मज़ा आ रहा है, ऐसा लग रहा है कि बस आपसे बात करते जाएं और अपने राइट्स के बारे में जानते जाएं, लेकिन समय आपके और हमारे लिए रुकता नहीं है। जाते जाते आपकी तरफ से और आपकी तरफ से हमारे व्यूअर्स के लिए क्या संदेश है, अगर आप प्लीज़ देना चाहें तो।
व्यूअर्स के लिए तो आपका जैसे आज के इस कार्यक्रम का उद्देश्य है जागो ग्राहक जागो, तो हम बस यही अनुरोध करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक रहें।
जी।
जैसा कि निदेशक महोदय ने बताया, अब पहले वो देखिए कि वो एक्सपायर हुई है कि नहीं हुई है, वो आपसे एमआरपी से बहुत ज़्यादा बढ़ा के फिर आपको कंसेशन दे रहा है, कमीशन दे रहा है, तो इस तरह की अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस तो नहीं कर रहा।
जी। जी।
तो थोड़ा सा अगर आप सजग रह के चलेंगे तो ऐसी घटनाएं नहीं घटेगी। तथापि अगर कोई ऐसा हो जाता है, ऐसी कोई अब आपके साथ कोई सेवा में कमी कारित करता है, कोई सेवा प्रदाता या कोई विक्रेता या कोई अनुचित व्यापार व्यवहार करता है, तो उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम हमेशा है, हम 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 आपके साथ हैं और आपके हर तरह से आपके अधिकार संरक्षित हैं, सुरक्षित हैं, न्याय आपके साथ है, हमारा आयोग आपके साथ है।
आप उनके साथ हैं। <laughs> क्या बात है,
बस यही कहना चाहेंगे।
बहुत बड़ी बात सर।
<laughs>
उपभोक्ता जब भी कोई वस्तु या सेवा प्राप्त कर रहा है उसको सबसे पहले ये ध्यान रखना है, पूरा पूरी तहकीकात कर ले, कौन सा सामान ले रहे हैं, उसकी क्या दरें हैं, वो जिनाइन है कि नहीं है, उसकी कितनी मात्रा है, एक्सपायरी डेट क्या है। और उसके बाद में कई बार ऑफ़र के हम लालच में आ जाते हैं कि ऑफ़र मिल रहा है लेकिन वो एक्सपायरी डेट का सामान मिल रहा है। तो कई बार ऐसी भी वेबसाइट आती है जो वास्तव में अस्तित्व में नहीं है, फर्जी वेबसाइट बना के और ऑनलाइन खरीद कर लेते हैं और वास्तव में हमें प्रोडक्ट डिलीवरी नहीं होता है।
हाँ। हाँ।
तो ये सब चीज़ें हैं कि उपभोक्ता को जागरूक रहना चाहिए। कम मात्रा दे रहे हैं, हम सही तोल नहीं रहे हैं, हमारा जल्दीबाजी में हम खरीद रहे हैं, बिल नहीं ले रहे हैं, ठीक है देख लेते हैं क्या करेंगे बिल का, ठीक है आप दे दो। तो यदि उपभोक्ता को अपने अधिकारों की रक्षा करनी है तो उसको जागरूक भी रहना ज़रूरी है। राज्य सरकार के उपभोक्ता मामला विभाग द्वारा, भारत सरकार द्वारा जो सोशल मीडिया में जो हम चला रहे हैं, उनका हमेशा उसमें फॉलो फॉलो करता रहना चाहिए, जिससे कि उनको अब नवीनतम सूचनाएँ जो है वो मिलती रहे।
उसको फॉलो करते रहें। जी। जी।
जो नई आजकल ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म है उस पर भी जो बिक्री हो रही है वो भी अब उपभोक्ता कानून के दायरे में आ गई है। तो ये सब चीज़ें जो है उसको जागरूकता के लिए ही हम कर रहे हैं। तो उपभोक्ता जितना जागरूक रहेगा, उपभोक्ता के अधिकार सुरक्षित रहेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद अतुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद कालूराम सर। आज बहुत अच्छी आपने जानकारी हमारे साथ में प्रस्तुत करी और हमें भी जागरूक रहना है, हर एक चीज़ का बिल लेना है और जितनी भी आज हमें जानकारी मिली है टोल फ्री नंबर से लेकर के, हेल्पलाइन नंबर से लेकर के, कोर्ट की प्रक्रिया से लेकर के, डरना नहीं है, आगे सामना करना।
Thank you thank you.
अगर हमारे साथ कोई फ्रॉड करता है तो उसको ये सिखाना है कि हम जाग चुके हैं। फिर आएंगे एक और चर्चा के विषय के साथ में। अपना ख्याल रखें। नमस्कार।